नमस्ते, स्वागत है आपका इस वीडियो में। और आज जो है इंपॉर्टेंट न्यूज़ को हम कवर करेंगे। उसी के साथ साथ अगर आपको रेगुलर अपडेट चाहिए तो आप हमारे वेबसाइट ProfitNama डॉट कॉम में जाके सारे जो इंपॉर्टेंट न्यूज़ होते हैं वो चेक कर सकते हैं। हर दिन का जो हेडलाइन है वो भी आपको यहाँ पे पढ़ने को मिलेगा, वहाँ पे जाके आप स्टडी कर सकते हैं, उसके बारे में जान सकते हैं। और हर एक जो न्यूज़ होता है, इंपॉर्टेंट न्यूज़ होता है, जो ज़्यादा इंपॉर्टेंट है उसका एक्सप्लेनेशन सब कुछ अच्छे तरीके से यहाँ पे किया हुआ है। और यहाँ पे स्टॉक एनालिसिस भी हमने प्रोवाइड किया है, किया हुआ है ताकि आपको अगर कोई स्टॉक का जो एनालिसिस हम लोग करते हैं इंटरनली वो आपके साथ शेयर करते हैं ताकि आपको उससे सीखने को मिले। और मैं पहले से बता देना चाहता हूँ कि this is not a educational purpose के लिए है, this is not not a stock advice. उसी के साथ साथ हमारे Whatsapp Channel को आप ज्वाइन कर सकते हैं, Telegram Channel को ज्वाइन ज्वाइन कर सकते हैं रेगुलर अपडेट्स पाने के लिए। तो चलिए मूव करते हैं इंपॉर्टेंट न्यूज़ के ऊपर। तो यहाँ पे केकेआर ने बताया था कि भाई हम जो है इंडिया में पैसा लगाने वाले हैं, टेन बिलियन डॉलर जो है हम इंडिया में पैसा लगाएंगे जल्दी जल्दी। ऐसा नहीं कि बहुत ही आस्ते आस्ते वो हौले हौले पैसा लगाएंगे, वो बहुत ही जल्दी जल्दी पैसा लगाना चाहते हैं। और इसका जो पहला उदाहरण हमें मिल चुका है कि यहाँ पे उन्होंने बुक माई शो में, और आपको समझना पड़ेगा जो भी प्राइवेट इक्विटी फर्म्स होते हैं, प्राइवेट इक्विटी और वेंचर कैपिटल के बीच में जो अंतर है मैंने आपको बार बार बताया है, समझाया है। प्राइवेट इक्विटी जो होता है मोर मतलब प्राइवेट इक्विटी बैंक या वेंचर कैपिटल जो होता है वो बंदा जो होता है, बंदे बंदे जो होते हैं या जो ग्रुप होता है या ऑर्गेनाइजेशन होता है, कंपनी होते हैं, उनका मेन ऑब्जेक्टिव होता है कि हम मार्केट में पैसा लगाना चाहते हैं, हम बिजनेसेस में जो है पैसा लगा के वहाँ पे ओनरशिप लेना चाहते हैं और वहाँ पे पार्टिसिपेट करना चाहते हैं, ताकि जब वो कंपनी ग्रो करेगा, जब उसका वैल्यू बढ़ेगा तो वैल्यूएशन के बेसिस में हम एग्जिट ले सकते हैं और अपना जो पैसा है उसको डबल कर सकते हैं या उसमें अच्छा रिटर्न पा सकते हैं। दूसरा है कि अगर कंपनी का सेल्स बहुत अच्छा आता है या आपका कैश फ्लो बहुत अच्छा आता है तो फिर वहाँ पे डिविडेंड पे आउट जब होगा तो उसका हम बेनिफिट उठा सकते हैं। पी जो है प्राइवेट इक्विटी जो होता है प्राइमरीली आपके मैच्योर कंपनीज जो लिस्टेड कंपनीज हैं, लिस्टेड होने वाले कंपनीज हैं, मैच्योर एस्टैब्लिश बिजनेस हो, होते हैं, उसमें जो है वो आपका भागीदारी करते हैं, वहाँ पे वो इन्वेस्ट करते हैं। वेंचर कैपिटल, यहाँ पे <clears throat> venture capital क्या करता है, वेंचर कैपिटल प्राइमरीली आपके स्टार्टअप्स में इन्वेस्ट करता है जिसके वैल्यूएशन बढ़ने के आसार बहुत ज़्यादा होते हैं। कैश फ्लो का पता नहीं, जैसे पेटीएम, जोमेटो, ये सारे जो कंपनीज हैं, उड़ान, बाईजूस, इनमें पहले पहले जब ये कंपनी शुरू हुई थी या जब पैसा उठा रही थी तो वेंचर कैपिटल में वेंचर कैपिटल ने इसमें पैसा लगाया था, प्राइवेट इक्विटी ने नहीं लगाया था। सो, ये अंतर आपको पता होना पड़ेगा। अगर आपसे कोई पूछता है कि वेंचर कैपिटल और प्राइवेट इक्विटी में अंतर क्या होता है, दोनों का काम सेम होता है, दोनों टिपिकली एक ही कंपनी होते हैं या एक ही कंपनी का सब्सिडरी होते हैं, बट दोनों का जो ऑब्जेक्टिव होता है वो कंप्लीटली अलग होता है। तो इस जगह पे आपको ध्यान में रखना पड़ेगा। सो, हमने क्या देखने को मिल रहा है कि केकेआर जो है उसने आपका बिग टिकट इन्वेस्टमेंट किया है बुक माई शो में, नियर अबाउट ढाई सौ से तीन सौ मिलियन डॉलर उन्होंने जो है इस कंपनी में लगाए हुए हैं और बहुत ही अच्छा चीज़ है। और यहाँ पे और एक चीज़ आपको देखने को मिलेगा कि Book My Show is backed by Reliance Industry, a major conglomerate. और यहाँ पे इन्होंने किस तरीके से परचेज किया है कि जब भी आप किसी कंपनी का शेयर परचेज करना चाहते हैं, इधर जो है आप उसके जो एग्जिस्टिंग ओनर्स हैं, मतलब दो तरीके से होता है। एक होता है कि डाइल्यूशन होता है, यानी स्टॉक स्प्लिट होता है। ये आपके लिए होमवर्क है। आप मुझे बताइए कि स्टॉक स्प्लिट क्या होता है और स्टॉक कंसोलिडेशन क्या होता है, और आप मुझे कमेंट सेक्शन में बताइए कि इसका मतलब क्या होता है, ताकि आपसे दूसरे लोग जो है वो सीख सकें। तो यहाँ पे आइदर जब ये ओनरशिप डाइल्यूट होता है तो स्टॉक स्प्लिट के माध्यम से किया जाता है, बट यहाँ पे स्टॉक स्प्लिट नहीं हुआ। यहाँ पे क्या देखने को मिल रहा है कि a secondary share sale, secondary share sale का मतलब होता है कि किसी बंदे के पास ओनरशिप था, उस बंदे ने क्या किया, इस ओनर को यानी के के आर को जो है शेयर बेच दिया। इस बंदे ने यहाँ पे किसी ने एग्जिट ले लिया है, so which is a very positive thing. But Book My Show जो कंपनी है वहाँ पे ये लिस्टिंग करना चाहते हैं, कर पाएंगे कि नहीं कर पाएंगे, सो uh, वो हमें देखना पड़ेगा। चलो मूव करते हैं। Brand manager seek legal bomb to end fakes and pain. So ये सारी चीज़ें तो चलती रहेंगी, बट यहाँ पे रूल्स एंड रेगुलेशंस की बात आती है। बट जब भी आप रूल्स एंड रेगुलेशंस को लाते हैं मार्केट में, उससे जैसे आपको पता है कि यहाँ पे scam call, credit card scam, ये स्कैम इलीगल तो है, पर पूरा एक एक एरिया आपका जो है उसका हब बन चुका है, जैसे जामतारा हो गया या मेवात हो गया। तो गवर्नमेंट एक लेवल तक रेगुलेशन ला सकती है, बट उसको एनफोर्स करना, उसको इम्प्लीमेंट करना बहुत ही ज़्यादा डिफिकल्ट है, जहाँ पे इंडिया में वेयर एवरीथिंग is grey और जो पुलिस जो है, पुलिस वो स्टेट के अंदर आती है, सेंटर के अंदर नहीं आती है। तो रेगुलेशन अगर सेंटर बनाता है तो स्टेट वो इम्प्लीमेंट करेगा कि नहीं करेगा, उसको एनफोर्स करेगा कि नहीं करेगा, और वहाँ पे लॉ एंड ऑर्डर एनफोर्समेंट जो है वो स्टेट के अंदर होती है, तो वो करेंगे कि नहीं करेंगे, वो कंप्लीटली वेरिएबल होता है। So that is a reason why companies यहाँ पे कंसर्न ला सकते हैं, बट उसका इंप्लीमेंटेशन होगा या नहीं होगा, रेगुलेशन तो ला ही सकते हैं, बट उससे फायदा होगा, नफा नुकसान होगा, मतलब ग्राउंड लेवल पे उसका काम होना होगा कि नहीं होगा उसका पता नहीं है। But this is something where you should know about it. बहुत ही तगड़ा आपका मूवमेंट देखने को मिला। H D F C bank का नेट प्रॉफिट है, it has jumped 34% which is amazing. इतना बड़ा लार्ज कैप कंपनी अगर 34% अगर जंप मार रहा है, उसका नेट प्रॉफिट अगर 34% जंप कर रहा है to 16,000 crore, so that is really really amazing. तो हमें क्या देखने को मिल रहा है, India largest bank by market value reported a 34% YOY यानी year on year increase in net profit for the third quarter amounting to 16,000 crore. The significant rise in profit is attributed to the growth in retail and fee uh, income. So इसके बारे में ऑलरेडी मैंने बहुत डिटेल्स में बातचीत किया है। मैंने आपको ये भी बताया कि इस तरीके से जो H D F C bank is the leader right now in the market, जो बॉन्ड के माध्यम से पैसा उठा रहे हैं। अलग अलग तरीके के डॉलर बॉन्ड होते हैं या uh, दूसरे करेंसी के जो बॉन्ड होते हैं वो आपका ये इशू कर रहे हैं। फिर अलग अलग तरीके 81 बॉन्ड ये परपेचुअल बॉन्ड मार्केट में लेके आ रहे हैं और बहुत हाई लेवल का, मतलब वन बिलियन डॉलर तो एक I think छः महीने पहले उन्होंने रेस किया था, उसके बाद साढ़े सात सौ मिलियन डॉलर का आपका बॉन्ड्स के माध्यम से पैसा रेस किया था। So they are raising a lot of funds. और एक साल से मैं आपको बता रहा हूँ कि अभी इस तरीके से जो स्पेशली आपके जो बैंकिंग सेक्टर है वहाँ पे आपको देखने को मिलेगा lot of pressure is there on the banks, specially the big banks, क्योंकि वहाँ पे एज सच ग्रोथ नहीं देखने को मिल रहा था।
बट अभी हमें क्या देखने को मिल रहा है कि अगर एच डी एफ सी चौंतीस परसेंट ग्रोथ मार रहे हैं तो सोचिए कि इतने बड़े बड़े लार्ज कैप अगर ग्रोथ इतना इतना डबल डिजिट डबल डिजिट में मतलब थर्टी थर्टी परसेंट अगर ग्रोथ कर रहे हैं in terms of net profit, that is mind boggling, like crazy crazy stuff. But bottom line ये है कि आपको ये समझना पड़ेगा कि इसके positives and cons, pros and cons दोनों ही होते हैं। प्रोज का मतलब होता है कि लोगों का जो कंजम्पशन है, रिटेल लेवल पे जो कंजम्पशन है लोन का, that is going higher and higher. इसके प्रोज एंड कॉन्स आपको मैंने ऑलरेडी बहुत बार बताए हैं, बहुत बार समझाया है। आप खुद एनालिसिस कीजिए, खुद पेन एंड पेपर लेके उसको थोड़ा सा एनालाइज करने की कोशिश कीजिए कि जब भी लोगों के अंदर, लोगों के बीच में, सोसाइटी के बीच में जब लोन का जो खपत है वो बढ़ जाता है, इसका मतलब क्या होता है? एक होता है कि वो अपने एस्पिरेशंस को फुलफिल करने के लिए पैसा उठा रहे हैं, दूसरा होता है कि उनके पास इनकम का जो सोर्स है, इनकम का जो सोर्स है वो लिमिटेड है और यहाँ पे एक्सपेंसेस वो इंक्रीज हो रहे हैं। दो तरीके के जो है लोन कंजम्पशन हमें देखने को मिल सकता है। एक कंजम्पशन ये है कि लोग एस्पिरेशनल है, मेरे पास सेलेरियो था, अभी मैं ऑडी लेना चाहता हूँ, तो वो एक एस्पिरेशन हो जाता है, प्रैक्टिकल नहीं हो सकता है। It is not need but it is want. But बहुत जगह पे ये होता है कि फॉर एग्जाम्पल कोई बंदा यहाँ पे आ, उसका रिक्वायरमेंट है कि पहले वो भाड़े के घर में रहता था, अभी वो अपना घर लेना चाहता है, तो वहाँ पे वो वांट हो जाता है, सॉरी वहाँ पे वो नीड हो जाती है और दूसरी जगह पे वांट होता है। दोनों जगह पे आपको लोन चाहिए होता है। सो कौन सा आपके लिए सही होगा लॉन्ग टर्म के लिए, कौन सा सही होगा आपके लिए शॉर्ट टर्म के लिए, ये मुझे आप कमेंट सेक्शन में बताइएगा। और इसी तरीके से एक लॉन्ग टर्म इम्प्लीकेशन हमें देखने को मिलता है। सो अभी आ, अगर मैंने, क्योंकि मैं मैंने भी कुछ बैंक्स में इन्वेस्ट करके रखा हुआ था, so this will be the time where I will be exiting अगर मैं स्विंग ट्रेड कर रहा हूँ। लॉन्ग टर्म में definitely banking sector is going to grow and but over a period of time long term में अगर हम मैं देखूँ, अगर मेरे पास सौ रुपये हैं तो definitely I will be allocating a small amount, maybe twenty to thirty percent in large cap banks and बाकी जो है वो छोटे एनबीएफसी है, छोटे बैंक्स में मैं इन्वेस्ट करने की uh, सोचूंगा, क्योंकि वहाँ पे मुझे ज़्यादा रिटर्न मिलेगा। Because जैसे ए यू एम फाइनेंशियल बैंक, ये सारे जो छोटे छोटे बैंक्स है वो ऊपर की तरफ आ रहे हैं, they are also expanding huge. और वहाँ पे आपको देखने को मिलेगा कि ये सारे जो छोटे छोटे बैंक्स हैं जो आ रहे हैं मार्केट में, they have their local footprint very good, बहुत उनका तगड़ा लोकल फुटप्रिंट है और लोकल फुटप्रिंट में ही वो डोमिनेट करना चाहते हैं। और इसी जगह पे और एक चीज़ आप देखोगे कि लोकल फुटप्रिंट बहुत ज़्यादा वाइटल हो जाता है, इसलिए आपका H D F C bank जो है वो आपका एक, uh, क्या बोलूँ, अग्रेसिवली अग्रेसिवली हर जगह ब्रांचेस ओपन अप कर रहा है और अपना जो ऑफलाइन जो फुटप्रिंट है उसको इंप्रूव करने की कोशिश कर रहा है। चलिए मूव करते हैं। एबीजी शिपयार्ड का जो आपका स्कैम हुआ था, they set up 27 paper companies to divert funds. तो यहाँ पे ईडी ने आपका पकड़ा था, इसके जो प्रमोटर है वो भी शायद से जेल में है, तो बहुत ही अमेजिंग चीज़ें हैं। पेपर कंपनी मतलब शेल कंपनी, शेल कंपनी क्या होता है ये और एक आपके लिए होमवर्क है, आप मुझे बताइए कि शेल कंपनी होता क्या है, किस तरीके से ये काम करता है और इसको किस लिए बनाया जाता है। चलिए मूव करते हैं अगले न्यूज़ में। This crypto party is not without risk, देख सकते हैं।
आईएमएफ बोल रहा है, आईएमएफ जो अमेरिकन कंपनी है वो बोल रही है कि आपका ग्लोबल ग्रोथ जो है वो बहुत ही तगड़ा, उसको 2023 का टेलविंड मिलने वाला है। कि दो चीज़ आपको सुनने को मिलेगा, टेलविंड और हेडविंड। ये टेलविंड और हेडविंड का मतलब होता है, टेलविंड का मतलब होता है कि जब आप आगे की तरफ जा रहे हैं, इसलिए आपका ये प्राइमरीली एयरलाइन में यूज़ किया जाता है। टेलविंड का मतलब होता है कि जब आप फॉर एग्जाम्पल कोई फ्लाइट आगे की तरफ बढ़ रहा है, ठीक है, आगे की तरफ बढ़ रहा है और हवा जो है वो जिस डायरेक्शन में जा रहा है उस डायरेक्शन में हवा जा रही है, तो उसको क्या होता है कि एक पुश मिलता है, मतलब पीछे से उसको पुश मिलता है कि भाई आप जल्दी जल्दी पहुंच जाओ। जैसे हवा चलती है ना, हवा अगर जैसे फॉर एग्जांपल अगर आप साइकिल चला रहे हो, साइकिल चलाने के वक्त अगर आप सामने की तरफ जा रहे हो और पीछे से आपका हवा जा रहा है तो आपको उस उतना झटका नहीं लगता, उतना पावर लगाने की जरूरत नहीं होती है, क्योंकि वो विंड जो है आपको हेल्प करता है आगे आगे की तरफ पुश करने में। और उसी जगह पे हेडविंड का मतलब होता है कि उल्टा डायरेक्शन अगर आपका आ रहा है, मतलब आप सीधे की तरह सीधा बाइक चला रहे हो और आपसे सामने की सामने से आपका जो हवा लग रहा है आपके मुंह पे, और जितना स्पीड बढ़ाओगे उतना आपके मुंह पे हवा लगेगा और वो आपके लिए उतना डिस्टर्ब करता है और आपको उतना स्लो डाउन करता है। इसलिए हेडविंड और टेलविंड का जो कॉन्सेप्ट I hope आपको समझ में आ गया होगा। टेलविंड का मतलब होता है कि the situation is favourable for you, headwind का मतलब होता है कि situation is not favourable for you. So यहाँ पे आईएमएफ जो अमेरिकन कंपनी वो क्या बोल रही है, वो बोल रही है कि भाई ग्लोबल जो हेडविंड है, सॉरी ग्लोबल जो टेलविंड है वो ग्रोथ को पुश करेगा। बट इस जगह पे हमें क्या देखने को मिल रहा है, कुछ दिन पहले ही चाइना से एक न्यूज़ आया था। चाइना से हमारे क्या न्यूज़ आया था, चाइना से हमारे न्यूज़ आया था कि वहाँ पे जो चाइना का जो एक्सपोर्ट है वो पहली बार हमें डिक्लाइन देखने को मिल रहा है। सो चाइना का अगर एक्सपोर्ट डिक्लाइन हो रहा है, is it because of China plus one, that is India में मैन्युफैक्चरिंग, वियतनाम, इंडोनेशिया, फिलीपींस में मैन्युफैक्चरिंग हो रहा है उसके लिए हो रहा है, या या फिर आपका ग्लोबल लेवल पे जो कंजम्पशन है वो आपका कम हो रहा है। ग्लोबल लेवल पे जब भी आपका कंजम्पशन कम होगा that means people are spending less and saving more. So इस जगह पे ग्रोथ आपको कहाँ देखने को मिल रहा है, नहीं देखने को मिल रहा है। So this is very very important. यहाँ पे क्लियर पिक्चर कभी भी आपको कोई बताएगा नहीं, अंदर की चीज़ें कोई कभी आपको बताएगा नहीं, इसलिए चीज़ों को ब्रेक डाउन करके समझना बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है। दोनों को, हर एक चीज़ को जोड़ के देखने की, समझने की बहुत ज़्यादा ज़रूरत होती है और इस जगह पर मैं कोशिश करता हूँ आपको इस चीज़ को समझाने में। और अगर आप ये अप्रिशिएट करते हैं तो डेफिनेटली इस वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। बहुत सारे लोग इस वीडियो को देखते हैं, लाइक एकदम नहीं करते हैं, बहुत ही वियर्ड है। और अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिएगा जिनको इस वीडियो से, इन तरीके के वीडियो से जो है फ़ायदा मिल सके। आपको समझ में आ रहा है मैं क्या बोल रहा हूँ? I hope आपको समझ में आ रहा है। और इस जगह पे आपको और एक चीज़ देखने को मिलेगा, क्योंकि आईएमएफ वाला बंदा जो है या बंदी जो है वो बोल रही है कि भाई यहाँ पे आपका स्ट्रॉन्ग ग्लोबल ग्रोथ होने वाला है। सो आपको विद इन एक क्वार्टर यानी तीन से छः महीने के अंदर आपको देखने को मिलेगा that IMF is handing out huge, huge amount of loans. Yes, yes, ये अंदर की चीज़ आपको समझनी पड़ेगी, यही आपको चीज़, यही तो समझने की चीज़ है ना। आईएमएफ जब बोल रहे हैं ना, हम देख रहे हैं कि भाई ग्लोबल ग्रोथ होने वाला है, तो ग्लोबल ग्रोथ के लिए पैसा तो चाहिए ना, केपेक्स तो चाहिए ना, केपेक्स तो करना पड़ेगा ना, इन्वेस्टमेंट तो करना पड़ेगा ना, पैसा कौन देगा? पैसा देगा आईएमएफ। फिर आईएमएफ जैसे मैंने आपको बताया कि एशिया डेवलपमेंट बैंक, आईएमएफ और फिर आपका World Bank, these are all American backed और American controlled companies. Asia Development Bank definitely it's Manila based company, but उसमें सिग्निफिकेंट होल्डिंग जो है आपका जापान और अमेरिका का है। सो आप अमेरिका का जब भी होल्डिंग रहेगा तो वो तो कंट्रोल करेंगे ही ना। चलो मूव करते हैं। Green H two, green H two key to India net zero target. Adani बाबू ने बोल दिया है कि भाई ग्रीन एच टू हमें चाहिए ताकि हम जो है अपना नेट जीरो टारगेट जो है वो अचीव कर पाएंगे। तो hydrogen can be and will be the alternative, the, the, the best alternative to petrol. जी हाँ, जब आप हाइड्रोजन को यूज़ करते हैं, आ, गाड़ी में यूज़ करते हैं, हाइड्रोजन प्रोपेल्ड व्हीकल्स भी है अभी मार्केट में ऑलरेडी है, टोयोटा ने बना के रखा हुआ है। आ, तो हाइड्रोजन से जब आप अपने व्हीकल्स को चलाओगे, फ्यूल सेल के माध्यम से जब आप व्हीकल्स को चलाओगे तो उसका नेट आउटपुट क्या होता है पता है? जब उस हाइड्रोजन का कंबस्ट करोगे तो आपका नेट आउटपुट क्या होता है? पानी निकलता है, वाटर वेपर निकलता है, which is obviously very harmless. But hydrogen को बनाना it takes a huge amount of energy, और उसको अगर आप रिड्यूस कर पाते हैं, जो एनर्जी कंजम्पशन अगर आप रिड्यूस कर पाते हैं, so definitely this will revolutionise, revolutionary एक चीज़ हो जाएगा एनर्जी, एनर्जी सेक्टर में। आइनॉक्स जॉइंट वेंचर और महाराष्ट्र ने पैक्ट एक साइन किया है तीन बिलियन डॉलर का अमोनिया यूनिट। अमोनिया किस लिए यूज किया जाता है? अमोनिया आपका प्राइमरीली यूज किया जाता है किसमें? फर्टिलाइजर में बाबू, फर्टिलाइजर के लिए इस्तेमाल किया जाता है। Delay in Delhi runway, redo fuel chaos, बहुत अच्छी बात है। Select edible oils to enjoy lower import duty till March 2025। So lower क्यों है, क्यों है, कारण क्या है, क्या हो सकता है कारण? कारण ये है कि हमारे देश में जो खपत है वो बढ़ रही है, और यहाँ पे कौन-कौन से आपके चीज़ पे आपको कौन से एडिबल ऑयल में आपको देखने को मिलेगा, स्पेशली आपको देखने को मिलेगा सबसे ज़्यादा खपत इंडिया में होता है पाम ऑयल का। पाम ऑयल आपका कहाँ से आता है? इंडोनेशिया से आता है। सो ये चीज़ आपको ध्यान रखना, इंडोनेशिया एंड या इंडोनेशिया, यस। गुजरात Kerala Karnataka offer best ecosystem for startups, very nice. Tax reform needed for manufacturing investment, definitely करना तो चाहिए, बट पॉसिबल होगा कि नहीं, क्योंकि यहाँ पे स्टेट और सेंटर दोनों को मिलकर काम करना पड़ेगा। ये एक बहुत ही तगड़ा चीज़ बताया हमारे गोयल बाबू ने। गोयल बाबू जो हमारे कॉमर्स और इंडस्ट्री मिनिस्टर है, उन्होंने बोला कि नॉन टैरिफ बैरियर जो है ना हम भी लगाएंगे, जो हमारे ऊपर बैरियर लगाएंगे हम उसके ऊपर बैरियर लगाएंगे उस कंट्री के ऊपर। So this is a very good indication that हम जो है रेसिप्रो-, रेसिप्रोसिटी पे जो है वो बिलीव करते हैं। और जैसे कनाडा ने इंडिया के जो रॉ के चीफ को भगा दिया था वहाँ से, तो फिर इंडिया ने भी भगा दिया था जो कनाडा के जो इंटेलिजेंस के जो चीफ थे, और यहाँ पे वो बोल रहे थे कि हम चंडीगढ़ का जो एम्बेसी है उसको भी बंद कर देंगे। So a lot of stuff it is going on, and ये बहुत ही एक अच्छा स्टांस उन्होंने लिया हुआ है कि अगर कोई भी देश हमारे ऊपर इस तरीके के माइंडसेट या इस तरीके के बैरियर लगाता है तो हम भी जो है पीछे नहीं हटेंगे और हम भी इस तरीके के बैरियर लगाएंगे ताकि आपको और हम, हमको दोनों को आपका जो है नुकसान होने से एक साथ होगा और मुनाफा होने से एक साथ होगा। बहुत अच्छी बात है। और इससे क्या आपका पुश देखने को मिलेगा कि जो दूसरे कंट्रीज हैं they will be moving to more towards free trade agreement, जिसको बोलते हैं F T A.
ये भी बहुत तगड़ा चीज़ है कि आपका इंडिया जो है लिथियम का एक्सप्लोरेशन कर रहा है अर्जेंटीना में। अर्जेंटीना जैसे आपको पता है कि Argentina is known for Messi, Lionel Messi, और वहाँ पे रिसेंटली एक नए प्रेसिडेंट आए हैं वहाँ पे and he is vehemently oppose to America. BRICS, और इस जगह पे आपको समझना पड़ेगा कि अर्जेंटीना और जो यूके के साथ जो है छत्तीस का आंकड़ा हमेशा था। फॉकलैंड आइलैंड आपको सर्च करना चाहिए, फॉकलैंड आइलैंड क्या होता है और वो डिस्प्यूट की हुआ था। फॉल्क आइलैंड जो है क्या है और डिस्प्यूट, यहाँ पे वार हुआ था अमेरिका सॉरी यूके और आपका अर्जेंटीना के साथ, ठीक है। तो इसमें आपको समझना चाहिए, तो बहुत अच्छा चीज़ है काबिल ने और हमारे जो काबिल है यानी खनिज विदेश इंडिया लिमिटेड काबिल ने आपका स्टेट ओन्ड है और इन्होंने वहाँ के कैटामार्का के साथ का एक जॉइंट वेंचर मतलब अग्रीमेंट के माध्यम से लिथियम रिसोर्सेज को एक्सप्लोर करेंगे। इससे क्या होगा कि इंडिया में लिथियम का जो सप्लाई है उसको वो इम्प्रूव कर सकते हैं। ई एस I S का जो आ, जो एनरोलमेंट है वो कम हो चुका है। ई एस I S का मतलब होता है employ employee state insurance scheme, यानी जो बंदे जॉब में आते हैं उनको फॉर्मल जॉब्स में आते हैं तो वहाँ पे आपका ये E S I S P F I आपने सुना होगा ना, E S I P F I P F P F I नहीं, ई एस I और पी एफ। सो या चलो मूव करते हैं। Deal activity in e commerce and consumer space slow as in investors ten way, ये तो ठीक है, ये चलता रहेगा क्योंकि जब भी आपके ई कॉमर्स और कंज्यूमर स्पेस में आते हैं तो यहाँ पे मार्केटिंग में बहुत ज़्यादा पैसा आपको खर्चा करना पड़ता है, कंपटीशन बहुत ज़्यादा है, मार्जिन बहुत कम है, वॉल्यूम बहुत ज़्यादा मूव करना पड़ता है। Global and domestic brands bet on small cities, already इसके बारे में मैंने बताया था क्या क्या चीज़ करनी है और किस तरीके से rural market will be the driver, क्योंकि अगर आपको वॉल्यूम में बेचना है तो you have to penetrate the rural market, but rural market will always look at value rather than brand. अभी आस्ते आस्ते ब्रांड रिकग्निशन हो रहा है, लोग ब्रांड की तरफ आकर्षित हो रहे हैं, बट ओवरऑल अगर हम मेजोरिटी का जो आउटलुक है या मेजोरिटी का जो प्रेफरेंस है वो हमेशा वैल्यू के ऊपर जो है मूव करते हैं। चलो, मेडिका बाजार जो है 200 मिलियन डॉलर उठाना चाहता है। It is the largest India's B to B market place for medical supply. मैंने कभी नाम नहीं सुना इस कंपनी का, सो पहली बार मैंने सुना Medica Bazaar. So very interesting, definitely they will be Amazon जैसे ही वही करेंगे कि अभी मार्केट प्लेस को तैयार करने के बाद अपना खुद का होम ब्रांड तैयार करके होम ब्रांड तैयार करके मैन्युफैक्चरिंग करके वो बेचना शुरू करेंगे। चलो, company seek higher ceiling prices for advanced coronary stent. Stent का जो है जैसे आपको पता है कि फार्मा में स्टेंट जो होता है बेसिकली अगर आपका कोई भी हार्ट का जो आर्टरी है वो अगर ब्लॉक होता है तो उसको खोलने के लिए स्टेंट को इस्तेमाल किया जाता है। टेक जायंट का जो है डिजिटल एड रेवेन्यू है surge sixteen percent fifty five thousand crore. Google का भी मूव किया है, सबका जो है एड रेवेन्यू बहुत अच्छा तगड़ा मूव हो रहा है। जियो भी यहाँ पे आएगा कुछ दिन बाद, सो वेरी नाइस। लैम्बोर्गिनी ने आपका 103 यूनिट बेचा है, एक एक यूनिट का आपका तीन साढ़े तीन करोड़ का होता है, मतलब साढ़े तीन सौ करोड़ का, तीन सौ साठ या चार सौ करोड़ का उन्होंने डील किया इंडिया में, which is actually quite huge. TCS aims to train all employees with Gen AI skills. अरे यार, India Fitch affirms India rating at BB minus with stable outlook. India का जो सेवरिन रेटिंग है वो बीबी माइनस है ब्रो। इसका मतलब क्या होता है कि आपको जब आप बॉन्ड डिक्लेयर करते हैं, गवर्नमेंट सिक्योरिटीज डिक्लेयर करते हैं, तो फिर वहाँ पे आपको ज़्यादा वो देना पड़ेगा। क्या देना पड़ेगा? हाँ बाबू, इंटरेस्ट देना पड़ेगा। सो, इसलिए गवर्नमेंट जो है आपका फिस्कल, उसको पता है भाई कि हम लोग इतना बोरोइंग पे नहीं जाना जाना चाहते हैं, इसलिए वो फिस्कल डेफिसिट को रिड्यूस करना चाहते हैं और जो बोरोइंग है उसको हल्का से कम करना चाहते हैं। एंड यहाँ पे आपको ये देखने को मिलेगा that PPP यानी पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप में ज़्यादा आपको पुश गवर्नमेंट जो है वो करेगी। ये टोल वाला सिस्टम जो है इंडिया में और ज़्यादा प्रचलित होगा। This is something, this is actually very big news. UN bars Indian rice exporters from World Food Programme, WFP मतलब वर्ल्ड फूड प्रोग्राम होता है। और इंडिया जो है, India is world's largest, one of the largest rice exporters. और इंडिया को अगर इन्होंने बैन कर दिया है या इंडियन एक्सपोर्टर्स को अगर बैन किया है तो बहुत ही बड़ी बात है। पर अगेन इसमें कोई दिक्कत होने वाली नहीं है। ग्लोबली यूएन भी, जैसे आपको पता है, UN is also American company. And इस जगह पे आपको ये देखने को मिलेगा दैट जितने भी राइस एक्सपोर्टर्स हैं, they are going to channelize their products and services from a different country. जैसे फॉर एग्जांपल मैंने इंडिया में मेरा मैन्युफैक्चरिंग यूनिट है, बट यहाँ पे इन्होंने बताया कि भाई इंडिया इंडियन वाले जो है वो अप्लाई नहीं कर सकते हैं, इंडियन बेस्ड एंटिटी अप्लाई नहीं कर सकते। जब आप किसी टेंडर में जाते हो, खुद तो नहीं करते, अपने नाम से तो नहीं करते हो ना, आप कंपनी के माध्यम से करते हो, कंपनी के नाम से आप अप्लाई करते हो। तो ये क्या करेंगे, अबू धाबी, मॉरिशियस या आपका सिंगापुर, इस जगह पे अपना एंटिटी खोल के वहीं से आपका टेंडर भरना शुरू करेंगे। पोर्ट ऑफ सप्लाई वो बोलेंगे कि भाई इंडिया से एक्सपोर्ट नहीं होना चाहिए, तो पोर्ट ऑफ सप्लाई चेंज कर देंगे, आपका आइदर थाईलैंड कर देंगे या श्रीलंका कर देंगे या आपका अबू धाबी कर देंगे। माल अबू धाबी जाएगा, अबू धाबी से फिर वहाँ से डायरेक्ट निकल जाएगा। तो उसको port of port of export अगर हम पकड़ें उसको, there is a term called port of something, port of leaving और समथिंग ऐसा कुछ होता है, तो वो अबू धाबी दिखा देंगे, तो उसमें दिक्कत क्या है। सो, इसमें कोई <laughs> प्रॉब्लम कुछ नहीं होगा, बट अगेन थोड़ा सा जो है खर्चा बंदों का बढ़ेगा, मार्जिन जो है कम होगा, but overall it will not be a big deal at all. Government slashes windfall tax on domestic crude, which is very very good. Omaxe को साढ़े चार सौ करोड़ का फंडिंग मिला है कोटक महिंद्रा बैंक से। ओमैक्स जो आपका रियल एस्टेट डेवलपर है, primarily based in Delhi and NCR region, north के है। और हर एक बैंक जो है, अब देखो बैंक ऑफ बड़ौदा, एसबीआई, ये जो है public sector bank pushing for bond issues.
इशूइंग बॉन्ड्स पैसा उठा रहे हैं, अभी येन बॉन्ड ये बहुत ज़्यादा पुश कर रहे हैं। आईसीआईसीआई लॉम्बार्ड जो इंश्योरेंस कंपनी है उसका भी प्रॉफिट बाईस परसेंट आपको सर्च किया है। सो अगेन इंश्योरेंस फार्मा ये सारे आस्ते आस्ते ग्रो करेंगे। RBI preps India top bank, this is actually very big news. De-dollarization, de-dollarization is a very important thing. Uh, होने में दो दशक तो लग ही जाएंगे, बट हमें इसके लिए प्रिपेयर करना पड़ेगा। और डी डॉलराइजेशन जिस दिन अचीव हो जाएगा उस दिन आपका US within couple of years collapse कर जाएगा। बैंक ऑफ महाराष्ट्र का भी आपका चौंतीस परसेंट आपका नेट प्रॉफिट देखने को मिला। सब मतलब धड़ल्ले से ये लोग डाल रहे हैं भाई, प्रॉफिट मार रहे हैं, बहुत अच्छी बात है। बीस मिनट हो चुका है। Okay, so thank you for watching this video. IT companies expect BFSI to lead recovery in few quarters. तो ये तो आपको पता ही है, IT के IT industry BFSI से सबसे ज़्यादा पैसा उठाता है। Anyway, thank you for watching this video. कोई भी क्वेश्चन कोई कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं। स्वस्थ रहिए, मस्त रहिए और हमारे वेबसाइट में जाइए, रेगुलर अपडेट्स पाइए और इन्वेस्ट कीजिए, पैसा कमाइए और अपने करियर को आगे बढ़ाइए। चलो बाय बाय।